प्रिय छात्र, अहमपि त्वं नवम कक्षाया चतुर्थ पाठ वल्लभी विद्यास्थानम पठामि। आइए हम चौथे पाठ वल्लभी विद्यास्थान उसके बारे में देखते हैं। संप्रति विविधा विश्वविद्यालय सुप्रसिद्ध सन्ति। अलग अलग विविधा मतलब संप्रति मतलब बहुत सारी विविध विविध अलग अलग विश्वविद्यालय सुप्रसिद्ध प्रसिद्ध थी। तेषु किंचन एतादृश सन्ति, उसमें कुछ इस प्रकार है। यत्र अध्ययनात् प्रवेश्य प्राप्य छात्र स्वात्मनं धन्यं मन्यते। यत्र मतलब यहाँ पर अध्ययनार्थ मतलब पढ़ाई करने के लिए जो प्रवेश जिस छात्र को मिलता था, और स्वात्मनम मतलब वो अपने आप को धन्य मतलब खुशकिस्मत मन्यते मतलब मानता था। एवं पुरा काले अस्माकं भारते देशे एतादृशा बहवो विश्वविद्यालय आसन। एवं उसी तरह ही प्राचीन समय में हमारे अस्माकं मतलब हमारे भारत देश में एतादृश मतलब इस प्रकार बहवो मतलब बहुत सारे विश्वविद्यालय आसन मतलब थे। तत्र विद्याध्यय विद्याध्ययनाय विद्याध्ययनाय दूरादेशात् समागत्य प्रवेश लब्ध्वा छात्र छात्रा स्वात्मनं धन्य मन्यते स्म। वहाँ पर विद्या पढ़ाई करने के लिए जो दूर देशों से लोग आते थे और वहाँ जिस छात्र को प्रवेश मिल जा मिल जाता था, एडमिशन मिल जाता था, वो अपने आप को स्वात्मन मतलब अपने आप को खुशकिस्मत मानता था। येषु एकतम वल्लभी विश्वविद्यालय, उसमें एक अनोखी विश्व वल्लभी विश्वविद्यालय थी। मगध राजे यथा नालंदा आसीत, मगध राज्य मतलब मगध देश में जिस तरह नालंदा विश्वविद्यालय है तथे उसी तरह ही गुजरात प्रदेश वल्लभी आसीत, उसी तरह गुजरात प्रदेश में वल्लभी विश्वविद्यालय है जो भावनगर में है। अत्र अत्रापि सुदूरादेशात् जना अध्ययनाय आगच्छति स्म। अत्रापि मतलब यहाँ भी लोग दूर देशों से लोग अध्ययनार्थ मतलब पढ़ाई के लिए आते थे। अद्यत्वे अस्मदीये गुजरात प्रदेशे वर्तमान भावनगर जनपदे वल्लभी नामक यद उपनगरम वर्तते। और आज भी हमारे गुजरात प्रदेश में भावनगर भावनगर में जनपद मतलब नगर में वल्लभी नामक एक उपनगर है, वर्तते है। तत्र प्राचीन काले वल्लभी विश्वविद्यालय आसीत्। और प्राचीन काल में वो वल्लभी विश्व प्राचीन काल में वल्लभी विश्वविद्यालय थी। वस्तुतः इदम उपनगरम प्राचीन कालादेव अध्ययन अध्यापन केंद्रम आसीत्। वस्तुतः रूप में देखा जाए तो ये उपनगर प्राचीन काल में पढ़ने अध्ययन अध्यापन मतलब पढ़ने और पढ़ाने का एकमात्र केंद्र था।
पूर्वमत्र प्राचीन समय में अष्टादश विद्याया पठन पाठन च भवति स्म। वहाँ पर अष्टादश मतलब अठारह सब्जेक्ट वहाँ पर पढ़ाए जाते थे। एतादशु विद्यासु उस विद्याओं में, उस जो सब्जेक्ट पढ़ाए जाते थे उसमें चत्वारो वेदा, चार वेद, षट वेदांगानी, छह वेदांग, वेदों के अंग, पुराणम, पुराण, न्याय, मीमांसा, स्मृति, आयुर्वेद, धनुर्वेद, गंधर्वेद, अथर्वेद, चत्वार उपवेदा और चार उपवेदा च समावेश और ये उसमें अठारह सब्जेक्ट में समा, समाविष्ट किए गए, वो पढ़ाए जाते थे। तत्र बौद्ध दर्शन, उसके बाद बौद्ध दर्शन, जैन दर्शन च इदम केंद्र संजातम और वहाँ पर बौद्ध दर्शन और जैन दर्शन जो मुख्य थे वो भी पढ़ाए जाते थे। ख्रीष्टस्य चतुर्थ्या शताब्दी और ख्रीष्टस्य मतलब ईस्वी सन की चौथी शताब्दी में ऋग्वेदस्य भाष्यकार स्कंद स्वामी संजातम। ऋग्वेदस्य ऋग्वेद के भाष्यकार जो प्रमुख थे, जो ऋग्वेद के भाष्यकार स्कंद स्वामी संजातम हो गए थे। स अत्रेव अवसत और वहाँ वो वहीं पर रहते थे, जैसे वल्लभी विद्यास्थान में रहते थे। एतत् सूचयति, ये सूचित करता है कि यत गुप्त काले अत्र वेदाध्ययन प्रचलित स्म, और ये सूचित करता है कि गुप्त काल में भी यहाँ पर वेदों का अध्ययन होता था। ख्रीष्ट चतुर्थ शताब्दी और ख्रीष्ट मतलब ईस्वी सन की चौथी शताब्दी में सुप्रसिद्ध सुप्रसिद्ध जैन मुनि, बौद्ध बौद्ध बौद्धाचार्य मतलब जैन मुनि बौद्ध बुद्ध मुनि स्थिरमति और जैनाचार्य श्री वल्लभवादी सूरी स अत्रैव विद्याभ्यासं कुर्वन्ति स्म। और वहाँ पर वो बौद्धाचार्य स्थिरमति और गुणमति और जैनाचार्य श्री वल्लभवादी सूरी वो यहाँ पर ही रहकर विद्याभ्यास मतलब पढ़ाई वगैरह करते थे। इत सूचयति और ये सूचित करता है यत्र जैन बौद्ध दर्शनमापि अध्ययन प्रचलति और ये सूचित करता है कि वहाँ पर बौद्ध दर्शन भी, कि बौद्ध दर्शन की भी पढ़ाई भी होती थी। अत्र यथा रुचि और जिसको वहाँ पर रुचि होती थी यथा मिति छात्रा अपठन और वहाँ वो छात्रा पढ़ सकता था। प्रवेश प्रवेशार्थ प्रवेशार्थमत्र प्रवेश परीक्षा भवती स्म और प्रवेश के लिए एंट्रेंस एग्ज़ाम मतलब प्रवेश परीक्षा भी होती थी। ताम उत्तीर्ण और उसमें जो पास हो जाता था एवं अत्र छात्र प्रवेश शक्य मासे और वही छात्र का स्टूडेंट का एडमिशन पॉसिबल होता था। ख्रीष्टस्य पंचम शताब्दी और ईस्वी सन की पांचवी शताब्दी में इदम उपनगरम और ये उपनगर मैत्रकणा राजधानी आसीत। और ये उपनगर मतलब वल्लभी विश्वविद्यालय वो मैत्रक नाम के राजाओं की राजधानी थी। मैत्रकणा व्यवस्था अनुसारम और मैत्रक नाम के राजाओं की व्यवस्था के अनुसार अध्ययन समाप्त समांतर वाद सभाया और वहाँ पर पढ़ाई के लिए समय समय पर वाद सभाया मतलब कोई भी टॉपिक के ऊपर डिस्कस की जाती थी। शास्त्रार्थ भवती मतलब वहाँ पर वो शास्त्रार्थ होता था मतलब वो कोई टॉपिक के ऊपर डिस्कस वगैरह करते थे। और शास्त्रार्थे, और उस शास्त्र में विभिन्न मत मतांतर खंडन मंडन विमर्शन भवती च। और वहाँ पर वो शास्त्रार्थ में विभिन्न प्रकार के अपने विचार और उसके विरोध विचार वो भी प्रदर्शित किए जाते थे। और अनेक अनेकस्मे विजयी जनायना, जनाया राजा पारितोषिक रूपेण भूमि अयच्छत। और उसमें जो विजय होता था जो व्यक्ति तो उसको राजा इनाम पारितोषिक मतलब इनाम के रूप में भूमि का दान देते थे। इनाम के रूप में भूमि का ज़मीन का दान देते थे। कदाचित विजयी जना नामन और उसमें जो विजयी होते थे उनका नाम विद्यापीठस्य मतलब विद्यालय के जो द्वार के ऊपर उटकिंतानी भवन, और उसके विद्यालय के द्वार के ऊपर उनका नाम लिखवाया जाता था। ख्रिस्ट से पूर्व प्राय मतलब ईस्वी सन की प्राय पंचमी शताब्दी में भगवान महावीर से जन्म अभवत। ईस्वी ख्रिस्टात पूर्व प्राय पंचम शताब्दी भगवान महावीर से जन्म अभवत। अर्थात ईस्वी सन की पूर्व पंचमी शताब्दी में भगवान महावीर का जन्म हुआ था। तस्मिन काले भगवता महावीरेण उपदेश प्रदत्त स आगम नामना प्रसिद्ध वर्तते। और उस समय में भगवान महावीर ने जो उपदेश प्रदान किया, वो आगम आगम नामना प्रसिद्ध, वो आगम नाम से प्रसिद्ध हुआ। अयम आगम वर्ष पंचाशत यावत मौखिक परंपरा परंपराया सुरक्षित आसित। और ये आगम जो उपदेश था उनका, वो वर्ष पंचाशत मतलब 500 साल तक मौखिक परंपरा के रूप में सुरक्षित रखा था। एवं ही श्रूयते यह, और ऐसा सुना जाता है कि ख्रिस्टस्य तृतीय शताब्दी और ईस्वी सन की और तीसरी शताब्दी में नागार्जुन नागार्जुन नाम प्रसिद्ध विदु विदुषम अध्यक्षतायाम। नागार्जुन नाम का एक प्रसिद्ध विद्वान की अध्यक्षता में, उनकी अध्यक्षता में एक जैन जैन साधुना समिति मिलता, एक जैन साधु की समिति मिली। अस्यम आगम ग्रंथाना लेखन, लेखनस्य प्रस्तावो अभवत। और ये आगम ग्रंथ का उन्होंने लिखने का प्रस्ताव स्वीकार किया। अत्र लेखबद्ध वाणी, और ये उन्होंने जो लिखने का कार्य चालू किया, और वो लेखबद्ध वाणी वल्लभी वाचा नाम प्रसिद्ध आप जाता, और वो लेखबद्ध वाणी वल्लभी वाचा नाम से प्रसिद्ध हुई।
ख्रीष्टस्य नवमे शताब्दे और नौवीं शताब्दी में वलभी नगरस्य विनाशम अभवत् और नौवीं शताब्दी में वलभी नगर का विनाश हो गया। परंतु तस्य अवशेष अद्यापि तस्य समृद्धि सूचयति। परंतु आज उसके अवशेष भी, आज भी उसकी समृद्धि को सूचित करते हैं। एवं भारत से प्राचीनेषु विद्या केंद्रेषु वलभी एकतम आसीत्। इसलिए भारत में प्राचीन विद्या केंद्रों में वलभी एक अनोखी विश्वविद्यालय है और इतिहास च अद्यपि वर्तते और आज वो उसका इतिहास भी आज उसका है। तो यहाँ आपका चौथा लेसन यहाँ खत्म होता है। अभी उसकी एक्सरसाइज देखेंगे। प्रिय छात्र, अहमपि त्वं नवम कक्षाया चतुर्थ पाठ वलभी विश्वविद्यालय तस्य अभ्यास प्रश्नानि पठामि। त्वं ध्यानेन शृण्वन्तु। प्रथम प्रश्न है, प्राचीन समय गुजरात राज्य का विश्वविद्यालय आसीत्। तो प्राचीन समय में गुजरात राज्य में विश्व, कौन सी विश्वविद्यालय थी? तो वलभी विश्वविद्यालय थी। उपवेदा कति संति? उपवेदा कितने हैं? तो चत्वार चार है। भाष्यकार स्कंद स्वामी कस्य शताब्दी संजात? भाष्यकार स्कंद स्वामी कौन सी शताब्दी में हो गए थे? तो चौथी, चतुर्थ्याम मतलब चौथी शताब्दी में हो गए थे। वलभी केसाम राजधानी आसीत्? वलभी किसकी राजधानी थी? तो मैत्रकणाम मतलब मैत्रक नाम के राजाओं की वो राजधानी थी। पांचवा प्रश्न है, महावीरस्य उपदेश केन नामना प्रसिद्ध वर्तते? महावीर का जो उपदेश है वो किसके नाम से प्रसिद्ध हुआ था? तो आगम नाम से प्रसिद्ध हुआ था। वलभी नगर मिलिताया, वलभी नगर में मिली हुई जैन साधु समिति अध्यक्ष का जैन साधु समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो वो थे नागार्जुन थे। उसके बाद देखते हैं, एक वाक्य संस्कृत भाषा है उत्तरण प्रदत्त। एक वाक्य में संस्कृत भाषा में उत्तर लिखने। प्राचीन कालात वलभी कस्य केंद्र आसीत्? तो प्राचीन समय में वलभी किसका केंद्र थी? तो अध्ययन अध्यापन मतलब पढ़ने और पढ़ाने का केंद्र थी। वेदांगानी कति संति? वेदों के अंक कितने? तो षट षट मतलब छह है। श्री वल्लभवादी सूरी क आसीत्? तो वल्लभवादी सूरी कौन थे? तो जैनाचार्य, वो जैन मुनि थे। भगवत महावीर से जन्म कदा अभवत? भगवान भगवान महावीर का जन्म कब हुआ था? तो पंचम्य शताब्दा, पांचवी शताब्दी में हुआ था। जैन साधुना समिति कस्य लेखक प्रस्ताव अभवत? जैन साधु की जो समिति मिली उन्होंने कौन से ग्रंथ को लिखने का काम प्रारंभ किया? तो आगम ग्रंथाना, आगम ग्रंथ को लिखने का काम प्रारंभ किया। रेखांकित पदाना स्थाने कोष्ठात उचित पदम चित्वा प्रश्न वाक्य रच। इसमें आपको प्रश्न वाक्य बनाना, जैसे कि ऋग्वेदस्य भाष्यकार स्कंद स्वामी आसित, तो ऋग्वेदस्य भाष्यकार स्कंद स्वामी उसकी जगह लगेगा कह लगेगा, कह आसित, तो ऋग्वेद भाष्यकार कह आसित ऐसा हो जाएगा। महावीर से उपदेश आगम ग्रंथना प्रसिद्ध वर्तते, तो ये महावीर से इसकी षष्ठी विभक्ति हुई है, तो किम की भी षष्ठी होगी, तो कस्य उपदेश आगम नाम प्रसिद्ध वर्तते हो जाएगा। जैन साधुना समिति मिलिता, तो ये हो जाएगा डॉट ऊपर किया हुआ है तो म है, म होता है, इसकी सेकंड विभक्ति होती है। हलंत वाला म या ऊपर डॉट लगता है कोई भी शब्द को तो सेकंड विभक्ति होती है। तो जैन साधुना कैसाम हो जाएगा, कैसाम समिति मिलिताम।
किम की द्वितीय विभक्ति लगेगी। नवम शताब्दाम तो उसका हो जाएगा कदा। कदा वल्लभी नगर से विनाशम अभवत हो जाएगा। लेखबद्ध उपदेशम वल्लभी वाचा ना नामना प्रसिद्धा जात। तो वल्लभी वाचा ना, इसकी ये थर्ड विभक्ति केन की लगी तो केन नामना प्रसिद्ध जाता। लेखबद्ध उपदेश केन नामना प्रसिद्ध जाता हो जाएगा। उसके बाद है शब्द रूपे रिक्त स्थानानि पूर्यत। उसमें आगमम है तो इसका हो जाएगा आगमो, आगमान हो जाएगा। आगमम, आगमो, आगमान, जनपदे, जनपदयो, जनपदेशु, केंद्रे, केंद्रयो और केंद्रेशु। इस तरह ये आपको शब्द रूप याद करने पड़ेंगे, उसमें से आपको पता चलेगा। उसके बाद है स्म प्रयोग कुरुत, उसमें आपको स्म लगाना, जैसे कि छात्रा यथा रुचि अपठन, जो ये पीछे का जो शब्द होता है अपठन, ये अन्य पुरुष बहु, अन्य, अन्य पुरुष बहुवचन है। अगर अन्य पुरुष बहुवचन आ रहा है तो आपको प्रेजेंट टेंस में उसको अन्य पुरुष बहुवचन में करना है, जैसे कि हो जाएगा पठंती स्म, पठ धातु है तो पठंती, अगर यहाँ पर पठती होता, अपठन, अपठत होता तो उसका पठती स्म हो जाता, लेकिन यहाँ अन्य पुरुष बहुवचन है इसलिए उसका होगा पठंती स्म हो जाएगा। स्कंद स्वामी अत्रे अवसत, अवसत है तो ये अन्य पुरुष एक वचन है तो आपको अन्य पुरुष एक वचन प्रेजेंट टेंस में करना है, तो अवसत है तो वसती, फिर फिर स्म लगा देना है, वसती स्म हो जाएगा। अयच्छत अन्य पुरुष एक वचन है तो उसका प्रेजेंट टेंस में अन्य पुरुष एक वचन में यच्छति स्म हो जाएगा। तो इस तरह स्म के प्रयोग होते हैं। उसको पास्ट टेंस को जो वचन हो पास्ट टेंस को प्रेजेंट टेंस में करके फिर स्म लगाना है। उसके बाद है समास। समास में है वाद सपाया, ये समास आपको अगले वीडियो में बताऊँगा मैं। वाद सपाया तो ये मध्यम पदलोपी समास और कर्मधारी समास दोनों होगा, क्योंकि डॉट लगा हुआ है इसलिए कर्मधारी समास उसमें होगा। स्थिरमति गुणमति, स्थिरमति और ये गुणमति ये दोनों अलग अलग पद है, तो दोनों नाम होते तो वहां द्वंद्व समास होता है। प्रवेश परीक्षा, पर प्रवेश परीक्षा मतलब प्रवेश में, प्रवेश के, प्रवेश में, परीक्षा में प्रवेश करना, तो इसके लिए चतुर्थी तत्पुरुष समास होता है। तो ये मैं आपको समास का जब टॉपिक कराऊंगा तब समझाऊंगा। उसके बाद है प्रदानी प्रदत्ता पदानी प्रयुज्य संस्कृत वाक्य, इसमें आपको संस्कृत वाक्य बनाना है। जिस तरह के इसमें दिया गया है कि पहला का शब्द आपको यहाँ धातु के साथ जोड़ना है, तो जैसे होगा वल्लभी मेत्रकणा राजधानी आसित। दूसरे का हो जाएगा सुदूरा देशात जना अध्ययनार्थम आगच्छति स्म। तीसरे का होगा नागार्जुन प्रसिद्धम पंडित आसीत। और चौथे का होगा वेदा चत्वार संति, वेदा चत्वार संति और वल्लभ्या विनाशम अभवत। उसके बाद है, उसके बाद इंग्लिश वाले प्रश्न आपको खुद से करने हैं। यहाँ आपका लेसन की एक्सरसाइज खत्म होती है, अपनी सी डब्ल्यू में आपको लिख लेना है।